व्हाट्सअप गाइस, मेरा नाम है शुभम, आप देख रहे हैं short tech answer YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज के video में हम बात करेंगे आखिर satellite हवा में टिके कैसे रहता है और ये काम कैसे करता है। दोस्तों चलिए कुछ देरी के बगैर इस video को शुरू करते हैं। दोस्तों जो आप दिन भर में जो भी काम करते हैं दोस्तों उसमें 95% satellite का काम होता है। मतलब कि जीपीएस हो गया, नेटवर्क हो गया, मतलब कि आप जो ऑनलाइन पर काम करते हैं वो पूरा satellite से ही कनेक्ट होता है। जो कि आप डी टी एच या फिर टीवी भी देखते हैं ना, वो satellite से ही कनेक्ट होता है। दोस्तों अब जान लेते हैं आखिर satellite है क्या। दोस्तों आप आसानी से हम मैं समझाना चाहता हूँ। दोस्तों आसानी से हम एक ऑब्जेक्ट है दोस्तों, एक ऑब्जेक्ट मतलब कि जो मैं यहाँ पर एक टीवी को रख लेता हूँ। दोस्तों एक टीवी मतलब कि satellite, टीवी के रूप से आप समझिएगा satellite. दोस्तों मैं यहाँ पर एक उदाहरण तौर पर दोस्तों एक पावर बैंक है, समझ गए ना दोस्तों। इसे आप मतलब कि आप जो भी ये ऑडियंस देख रहे हैं दोस्तों, इसे आप satellite समझेगा। दोस्तों ये पृथ्वी है, मतलब कि गोल गोलाकार ये पृथ्वी है। दोस्तों ये satellite है और पृथ्वी बहुत बड़ी है ना, मतलब कि इससे कई गुना ज़्यादा बड़ी, मतलब कि satellite से वो बड़ी है। दोस्तों उसे ये चक्कर लगाता है satellite, satellite चक्कर लगाता है इसका, मतलब कि पृथ्वी का satellite चक्कर लगाता है। दोस्तों इसे हम satellite कहते हैं, मतलब कि जो एक ऑब्जेक्ट बड़े ऑब्जेक्ट के साथ चक्कर लगाता है उसे हम satellite कहते हैं। दोस्तों हम आसानी से समझे तो हमारे पृथ्वी मतलब कि पृथ्वी हम जहाँ पर रहते हैं ना, पृथ्वी के उपग्रह चंद्रमा हमारे पृथ्वी के चारों तरफ घूमता है और यही इसी बात पर मतलब कि इसी से प्रेरणा लेकर मानव ने एक satellite निर्मित किया है, जो कि जो कि हम इंसानों से satellite कंट्रोल होता है। लेकिन चंद्रमा प्राकृतिक है, वो हमसे कंट्रोल नहीं होगा। लेकिन जो satellite है ना, जो मानव ने भेजा है ऊपर अंतरिक्ष में, वो satellite अपने पृथ्वी की चारों तरफ चक्कर लगाता रहता है। दोस्तों और आसानी से मतलब कि और आसानी से हम समझे तो एक सूर्य सूर्य के तरफ सारे ग्रह जैसे चक्कर लगाते हैं, वैसे ही पृथ्वी की तरफ, पृथ्वी की और एक satellite मतलब कि जो मानव निर्मित satellite है वो घूमता रहता है। दोस्तों इसका आकार इतना बड़ा होता है कि एक ट्रक जैसा, ट्रक जितना साइज़ इसका हो सकता है। दोस्तों अगर छोटा साइज़ बोलो तो टीवी, मतलब कि इतना भी साइज़ हो सकता है, टीवी से लेकर बड़े ट्रक के जितने टायर मतलब कि ट्रक जितना बड़ा हो सकता है। दोस्तों ये उसके काम पर निर्मित होता है, मतलब कि जो उसका काम करने का कैपेसिटी है उस पर वो आधारित होता है। दोस्तों इस क्लिप को देखने के बाद आपको इतना अच्छा लगेगा कि मुझे भी ये क्लिप बहुत अच्छा लगेगा। दोस्तों अब बात करते हैं कि आखिर satellite काम कैसे करता है। मेरा चेहरे पर स्माइल देखो पहले। दोस्तों satellite काम कैसे करता है? दोस्तों satellite में जो हम हमें ऑब्जेक्ट की तरफ से तरह दिखता है दोस्तों, उसमें दो सोलार पैनल होते हैं जो कि बिजली रेडी करने में होते हैं। दोस्तों एक चीज़ को चलाने के लिए बिजली की ज़रूरत होती है, वैसे ही satellite को चलाने के लिए बिजली की ज़रूरत होती है। लेकिन ऊपर को कौन बिजली लेने के लिए भेजेगा, मतलब कि कौन उससे बिजली देगा? दोस्तों वो अपने आप से ही बिजली रेडी करता है। कैसे दोस्तों? उसमें जो दो सोलार पैनल है ना, वो उसे बिजली प्रोड्यूस करती है। मतलब कि दो वहाँ पर एक ट्रांसमीटर और एक रिसीवर होता है जो कि बिजली को लेता है और एक रिसीवर मतलब कि लेता है। दोस्तों वहाँ पर वो होता है। दोस्तों इसके अलावा और बात करें तो इसमें दोस्तों जो मोटर भी होते हैं जो कि हम satellite का स्थिति मतलब कि यहाँ पर है satellite, मतलब कि जो ऑब्जेक्ट है वो या इस तरफ है, हमें इस तरफ का नहीं इस तरफ का चाहिए। मतलब कि हम इसे मोटर की सहायता से या फिर एक कंट्रोल कर सकते हैं मोटर की सहायता से। इस तरफ है ना दोस्तों, इसे इस तरफ कर सकते हैं। मतलब कि ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है कि हम satellite को इस तरह धरती में बैठे बैठे कंट्रोल कर सकते हैं, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया। दोस्तों इसके और हम बात करें तो जो हमें ऑब्जेक्ट की तरह दिखता है, जो पृथ्वी की तरह चारों तरफ जो चक्कर लगाता है दोस्तों, उसे मतलब कि दोस्तों जो हम और इससे काम करवा सकते हैं, जो कि उसमें एक कैमरा भी होता है, स्कैनिंग स्कैनिंग भी होता है। दोस्तों इससे हम वीडियो भी दोस्तों इसे हम ज़्यादा से ज़्यादा इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि इससे दोस्तों हमें कम्युनिकेशन के लिए बहुत आसानी होती है satellite से, जो कि हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। satellite नहीं है तो कुछ भी नहीं। दोस्तों satellite इतना मुख्य पात्र प्ले करता है, इसलिए मैं ये टेक video इस पर बना रहा हूँ। दोस्तों satellite से हमारा कम्युनिकेशन मतलब कि टेक कम्युनिकेशन हो फिर या फिर मोबाइल नेटवर्क, जीपीएस या फिर आप को जो भी इंटरनेट पर देखते हैं वो satellite की मदद से ही देखते हैं। टीवी हो या रेडियो, ये फिर satellite पे ही टिका रहता है। दोस्तों हम अगर हमें वातावरण का हालचाल मतलब कि अगर दोस्तों हाल ही में एक साइक्लोन आया था जिसका नाम है तौकाटे। दोस्तों वो कैसे पता चला? जो दोस्तों उसमें जो रेडार है, रेडार से पता चलता है, जो कि satellite से कनेक्ट होकर इसे हमारे जो स्काई वेदर है उन्हें भेजता है, जो कि वो वहाँ से जो भूमि के जो स्काई वेदर है उसे अपडेट करते रहते हैं, मतलब कि देखते रहते हैं आखिर क्या क्या हो रहा है, जो कि हमारे लिए बहुत अच्छी है। दोस्तों इसे ज़्यादा से ज़्यादा कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों अगर भूकंप भी आया है तो कैसे पता चलेगा, जो कि हमें उससे ही पता चलता है यहाँ पर कुछ होने वाला है। दोस्तों satellite की मदद से हम इतने काम कर सकते हैं। हम हमको दोस्तों आसमान की या फिर पृथ्वी की स्कैनिंग कर सकते हैं या फिर मतलब कि हम उनसे फ़ोटो भेज ले सकते हैं यहाँ पर पृथ्वी पर, जो कि बहुत अच्छा लगा। दोस्तों मुझे एक क्लिप बनाने से मुझे इतना अच्छा लगा कि मैं इसे हँसते हँसते बता रहा हूँ, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया। दोस्तों आप जान लेते हैं कि ये ऊपर कैसे टिका रहता है, मतलब कि जो हवा में ये चक्कर लगाता है वो कैसे लगाता है, उसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों चलिए दोस्तों अब बात करेंगे कि आखिर satellite हवा में टिके कैसे रहता है। दोस्तों ये भी इंटरेस्टिंग है कि जो हम इंसान नहीं कर सकते, जो प्राकृतिक की तरफ से हमें आसानी से हो रहा है, आसानी से हो रहा है। अगर प्राकृतिक में वैसे नहीं होता है तो हमको बहुत मुश्किल होती है वैसे उसे टिके रहने के लिए। दोस्तों सिंपल सा एक नियम है, जो कि अगर ऊपर कोई भी कुछ भी है तो मतलब कि हमारे पृथ्वी के ऊपर मतलब कि अंतरिक्ष में अगर कोई भी चीज़ हो तो उसे एक ऑब्जेक्ट के चारों तरफ चक्कर लगाना होता है। मतलब कि जो भी अंतरिक्ष में होता है दोस्तों उसे गुरुत्वाकर्षण बल, जो कि हमारे पृथ्वी की जो गुरुत्वाकर्षण बल है उससे खींच नहीं सकती। मतलब कि ऊपर जो उतने हवा की क्वांटिटी नहीं होती है दोस्तों, इसलिए वो वहाँ पर टिके रहता है और पृथ्वी की चारों तरफ चक्कर लगाता रहता है। दोस्तों आपने समझ ही लिया होगा। दोस्तों अब इसमें और एक मुख्य पात्र आता है, जो कि दोस्तों satellite में भी तीन पार्ट में इसे डिवाइड किया जा गया है। दोस्तों इसे आप समझा समझते हैं। दोस्तों आपको ये video अच्छा लगा होगा, मतलब कि अच्छा लगता आ रहा आ गया होगा पहले से ही देखकर। दोस्तों इसमें लाइक ठोको और आपका कुछ सवाल या सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। दोस्तों अब जान लेते हैं कि आखिर इनमें तीन पार्ट कौन कौन से हैं। दोस्तों चलिए इसे जान लेते हैं। दोस्तों हम इसमें पहला कैटेगरी कैटेगरी के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों इसमें तीन कैटेगरी में विभाग किया गया है। दोस्तों पहला कैटेगरी है लो ऑर्बिट satellite, मतलब कि लो अर्थ ऑर्बिट satellite. दोस्तों इसका काम ये है कि दोस्तों ये पृथ्वी के करीब रहती है, मतलब कि पृथ्वी के पास रहती है। दोस्तों इसके ऊंचाई 160 से लेकर 1600 किलोमीटर तक की होती है, मतलब कि इसकी ऊंचाई। दोस्तों ये पृथ्वी की तेज़ गति से चक्कर लगाती है, इसलिए दिन भर में कई बार पृथ्वी की चक्कर लगा चुकी होती है। दोस्तों इसे इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि दोस्तों ये हमें पृथ्वी की स्कैनिंग और पृथ्वी की इमेज भेजने की काम करती है। दोस्तों ये इतने तेज़ गति से चलती है कि मैं दोस्तों अगर मुझे क्लिप मिला तो मैं डालने की बहुत कोशिश करूँगा। दोस्तों आप दूसरा कैटेगरी के बारे में जान लेते हैं, जिसका नाम है मीडियम अर्थ ऑर्बिट satellite. दोस्तों इसका काम ये है कि यहाँ वहाँ हज़ारों उपग्रह होते हैं। दोस्तों इसका काम ये है कि ये नेविगेशन के लिए हेल्प करता है, क्योंकि दोस्तों इसका भी रीज़न है। दोस्तों ये बारह घंटे में एक बार, बारह घंटे में धरती का चक्कर लगाती है, मतलब कि medium earth medium earth orbit satellite, जो कि बारह घंटे में एक बार हमारे धरती का चक्कर लगाती है। दोस्तों इसका ऊंचाई दस हज़ार दस हज़ार किलोमीटर तक से लेकर बीस हज़ार किलोमीटर तक की होती है इसकी ऊंचाई। दोस्तों इसलिए इसे नेविगेशन के लिए यूज़ करते हैं। कि लास्ट कैटेगरी के बारे में, video का लास्ट पार्ट। दोस्तों इसका नाम है हाई अर्थ ऑर्बिट satellite. दोस्तों इसका काम है कि कम्युनिकेशन। क्यों कम्युनिकेशन है दोस्तों, इसका भी रीज़न है। दोस्तों ये पृथ्वी की, पृथ्वी यहाँ है तो ये थर्टी सिक्स किलोमीटर दूर की दूर है, मतलब कि thirty six kilo thirty six thousand kilometre दूर है भूमि से, मतलब कि अर्थ से या फिर धरती से। दोस्तों इसलिए इसे कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इसलिए भी क्योंकि ये पृथ्वी की, पृथ्वी जैसे हमारे सूर्य की चक्कर लगाती है वैसे ही ये ऑर्बिट, मतलब कि जो satellite है, मतलब कि लास्ट कैटेगरी, वो थर्टी सिक्स के थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर दूर रहते हुए भी जो पृथ्वी कैसे घूमती है वैसे ही उसके साथ ही घूमती रहती है, इसलिए इसे कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों और एक बात, दोस्तों नासा हमेशा आसमान छूती रही है, ये एक अमेरिका की मतलब कि यूएस की कंपनी है। दोस्तों अगर हम रिसर्च सेंटर है, दोस्तों यूएस की जो ये रिसर्च सेंटर है जो नासा है, दोस्तों हमारे इंडिया के हम, मैं प्राउड होकर बात करना चाहता हूँ इसके बारे में। दोस्तों हमारे इसरो जो कि अब तक अंतरिक्ष में वन वन हंड्रेड satellite को भेज चुका है, मतलब कि हंड्रेड, मतलब कि सेंचुरी, सेंचुरी मतलब कि हंड्रेड satellite भेज चुका है इसरो। दोस्तों इसके लिए मैंने खास video बनाया है इसी बात के लेकर, मतलब कि इसरो के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता नहीं है, इसलिए मैंने इसके बारे में बता दिया है। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये video अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर आपका कुछ सवाल या सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको आज का video अच्छा लगे तो इसे like करो, शेयर करो, कमेंट करो और subscribe करो। दोस्तों ऐसे ही video में या फिर नॉलेजेबल नॉलेजेबल video में मैं मिलता हूँ। दोस्तों तब तक के लिए आप जहाँ भी रहो सही तरीके से रहो, मतलब कि कुछ गलत मत करो। दोस्तों तब तक के लिए बाय बाय।